प्रदिश में मांसूं की लगातार हो रही भारी बारिश के कारण गालकर शिमला फोरलेन हाईवे पर सीधा असर पड़ता है भारी बारिश के कारण हाईवे पर उचे उचे पहादों पर पसे जांगेवा पत्थर हाईवे पर गिरते रहते हैं गनीमत यह है कि अभी तक कोई भी वहन इसकी चपेट में नहीं आया है। आलांकि कई बार पहाद से गिरते पत्थर बाहनों से चक्रा कर खशती पहुचा चुके हैं। लेकिन सुखर बात यह है कि अभी तक किसी भी वहन को ज़्यादा खशती नहीं पनुची है। शनिवार की शाम को भी तक्यार से धर्मकुर तक भारी बारिश के कारण जगया जगया पहादों से आफ़त बनकर बड़े बड़े पत्थर हाइवे पर गिरते रहे। लेकिन दनीमत रही कि कोई भी वहन इसकी चपेट में नहीं आया हाइवे पर गिरे हुए पत्थरों को देखकर वहन चालकों के होश ओड़ते नजर आये क्योंकि अगर इन पत्थरों की चपेट में कोई वहन आ जाये तो बहुत ज्यादा नुटसान हो सकता था हाइवे पर पहार के साथ वहन को ना चलाएं ताकि आप किसी अपरी घटना से सुरक्षित रहें पहार किसी अपरण चाहर इंगार इन को पिर सबस्ता है तो यह जिसो आप को अख किसी अजर शखभावे पहार कर दो बहुत है धन्पुर से धन्पान की विशेश रिपो